पश्चिम बंगाल के वाणिज्य और उद्योग मंत्री Partha Chatterjee की करीबी Arpita Mukherjee के आवास पर पहुंचे ED के अधिकारी उस समय खुद सोच में पड़ गए जब उन्हें भारी मात्रा में नकदी और कीमती सामान मिला। वो सोच में पड़ गए कि इसे कैसे ले जाएं। इसके बाद ED को भारतीय रिजर्व बैंक के क्षेत्रीय कार्यालय की मदद लेनी पड़ी ताकि नकदी और कीमती सामान को दफ्तर तक पहुंचाया जा सके। शनिवार की देर शाम ED के अधिकारियों ने गिनती पूरी करने और नकदी और कीमती सामानों के अनुमानित मूल्य का मूल्यांकन करने के बाद कोलकाता में RBI के क्षेत्रीय कार्यालय से एक ट्रक दक्षिण कोलकाता के टॉलीगंज में पॉश डायमंड सिटी कॉम्प्लेक्स में पहुंचा, जिसमें मुखर्जी का फ्लैट था। ED के अधिकारियों ने पुष्टि की कि ट्रक में 20 स्ट्रीक ट्रंक थे जो मुखर्जी के आवास से जब्त किए गए कीमती सामानों को ले जाने के लिए थे। बाद में 15 ट्रंक जो नकदी और कीमती सामान से लदे थे और शेष पांच खाली ट्रंक सीजीओ परिसर में ED कार्यालय में लाए गए थे। आपको बता दें कि ED ने Arpita Mukherjee के घर से लगभग इक्कीस दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए नकद, लगभग 90 लाख रुपए के सोने के गहने, लगभग 60 लाख रुपए मूल्य की विदेशी मुद्रा, 20 हाई मोबाइल सेट, आठ अन्य फ्लैट और कई महंगे वाहनों के कागजात बरामद किए हैं। बता दें कि Arpita Mukherjee वर्तमान में ED की हिरासत में हैं। IANS की रिपोर्ट।